नमस्ते, मैं हूं sachin goyal और ekunji चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। पैरों का दर्द न दिन में चैन लेने देता है और न रात को सोने देता है। बोलिए है कि नहीं? लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। ऐसा दर्द जिसमें कमर से लेकर पैर तक की एड़ी तक तेज दर्द होता है, उसको ये इलाज बिल्कुल ठीक कर देगा। पिंडलियों में दर्द रहता है जिसके कारण नींद नहीं आती, तो वो भी इस इलाज से खत्म हो जाएगा। पैरों में होने वाली झंझनाहट इस इलाज को करने के बाद कभी नहीं होगी। इसके लिए कोई दवा नहीं लेनी है, कोई घरेलू नुस्खा नहीं बनाना है, कोई पैसा खर्च नहीं करना है। जैसे मैं बता रहा हूं बस वैसे ही करना है। इसके लिए आप बेड या जमीन पर कहीं भी पेट के बल लेट जाएं। इसके बाद अपने दोनों हाथों को हिप्स के नीचे इस तरह से रख लें। अब आपको एक पैर ऊपर उठाना है। ऊपर उठाकर जितनी देर इजीली रोक कर रख सकें उतनी देर रोक कर रखें और फिर पैर वापस नीचे टिका लें। ये एक योगासन है जिसका नाम अर्धशलभासन है, क्योंकि इसको एक एक पैर से किया जाता है। एक पैर से पांच बार इसे करना है, फिर दूसरे पैर से भी इसी तरह से पांच बार करना है। इसमें यह ध्यान रखें कि पैर को घुटनों से नहीं मोड़े, बल्कि बिना मोड़े सीधे रखते हुए ही ऊपर ले जाना है। इस तरह शुरू में पांच बार से चालू करें और धीरे धीरे बढ़ाते हुए पचास बार तक इसे करें। आप इसे रोजाना सुबह, शाम को या रात को किसी भी टाइम खाली पेट करें। ये अर्धशलभासन आपके पुराने से पुराने हिप्स से लेकर पंजे तक होने वाले पैर के दर्द को हमेशा के लिए जड़ से खत्म कर देगा और आपको लाइफ का मजा आ जाएगा। इस योगासन के साथ कुछ सावधानियां भी जरूर रखें ताकि पैर का दर्द तेजी से ठीक हो जाए और दोबारा नहीं हो। मैदा से बनी चीजें, बेसन और उससे बनी हुई चीजें, उड़द और उससे बनी हुई चीजें और रूखा भोजन नहीं खाएं, क्योंकि ये बॉडी में वायु को डिस्टर्ब करके दर्द बढ़ाता है। सलाद आपको अच्छी मात्रा में खानी चाहिए, लेकिन उसमें खटाई नहीं डालें। खट्टे फलों को छोड़कर सभी सीजनल फ्रूट्स खाने चाहिए। बस आप इस योगासन को कीजिए, साथ में इन सावधानियों का ख्याल रखिए और अपने पैरों का दर्द हमेशा के लिए भूल जाइए। आप इसे फॉलो कीजिए और मेरे इसी तरह के बहुत आसान घरेलू नुस्खे देखते रहने के लिए ekunji चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।